आप सेर कर रहे हैं, सेर भी कीजिये और खबरों से अपडेट भी रहे हैं, दसूतर आप के लिए लाया है सुबह का पॉड़कास्ट, सेर भी, खबर भी, नमस्कार, मैं हूँ राहूल गड़वाल केंद्रिय ग्रह मंत्री अमिश्या हत्यलंगाना के दो दिवसिये दोरे पर है, आज ग्रह मंत्री के दोरे का दूसरा दिन है, पहले दिन ग्रह मंत्री ने हैदराबाद में कोर गुर्प के साथ बैठक की, इसके साथ ही उन्होंने हैदराबाद मुक्ति दिवस समारों की ने आ गई हाला कि उनकी सुरक्षा में लगे कमांडों ने उस कार को डैमेज कर दिया भारत जोडो यात्रा का आज 11 दिन है आज यात्रा चेपपड से आगे बढ़ेगी शनिवार को भारत जोडो यात्रा ने 12 किलोमीटर का सफरते किया सुबह यात्रा की शुरुवात करणाग बल्ली के पास पुथाया कावू जंक्सन से हुई इस दोरान राहूल गांधी के साथ हजारों कारेकरता तिरंगा और पार्टी के जंडे लहरा रहे यात्रा ने किरल के अलाब जुजहा जिले में कुछ घंटे आराम किया जिसके बाद यात्रा चेपड़ पहुँची यहां कॉंग्रेस ने ता राहूल गांधी ने सभा को संबोधित किया मद्य प्रदेश में मौसम विभाग ने एक बार फिर बारिश का अलट जारी किया है बीते 24 घंटे के तोरान 24 से जादा जिलों में पानी गिरा मौसम विभाग ने अगले 24 घंटे के तोरान भोपाल समेत 18 जिलों में अयलो अलट जारी किया है इन शहरों में बारिश हो सकती है हालाकि इसके तीन दिन बाद मंध्य प्रदेश में बारिश पर ब्रेक लगने के आसार है 21 और 22 सितंबर को भी प्रदेश भर में बारिश होने की संभावना है पश्चिम नेपाल में भारी बारिश के चलते अचाम जले के कई हिस्सों में भूस कलन हुआ हाथसे में अब तक 17 लोगों की मौत हो चुकी है और 6 लोग लापता है एक अधिकारी ने बताया कि राहत बचावकारे अब भी जारी है यहां लगातार बारिश के कारण बिजली गुल है, सडकें तूट गई है और जन जीवन अस्त व्यस्त हो गया है बिहार के डिप्टी सीम तेजस्वी यादफ को IRCTC घोटाले में दी गई जमानत को रद करने के लिए सूत्रों की माने तो सीबियाई ने तेजस्वी की ओर से एक कॉन्फरेंस में सीबियाई अधिकारियों को धमकी देने के मामले में यह याचिका लगाई थी CBI ने कहा है कि तेजस्वी यादफ की जमानत रद्द की जाए क्योंकि उन्होंने जमानत की शर्तों का उलंगन किया है तेजस्वी को जवाब देने के लिए 28 सितंबर तक का समय दिया गया है